नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और जैसा कि आप लोगों को मालूम है, कुछ वीडियो से जो लास्ट वीडियो चल रही हैं उनसे मैं लघु पाराशरी के श्लोक के बारे में बता रहा हूं। वो क्रम अभी आगे चलेगा, उसकी वीडियो अभी आगे आएगी। आज बीच में मेरे पास रिक्वेस्ट आई थी कि ग्रहों के तत्व और कारक के बारे में कुछ बताया जाए, तो आज मैं आपको ग्रहों के तत्व और कारक उसके विषय में थोड़ा बताऊं। हम लोग जानते हैं कि ब्रह्मांड हमारा पांच तत्वों से मिलकर बना, और वो कौन कौन से पांच तत्व हैं? वो पांच तत्व हैं अग्नि, पृथ्वी, वायु, जल और आकाश। ये पांच तत्वों से मिलकर हमारा पूरा ब्रह्मांड बना है और इन पांच तत्वों को पांच ग्रहों को दिया गया, यानी कि पांच ग्रह इनका प्रतिनिधित्व करते हैं। एक ज्योतिष में बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है जिसे बोलते हैं पंचतारा। पंचतारा आप जानते होंगे, पांच ग्रह बेसिकली मंगल, बुध, गुरु, शुक्र, शनि, ये पंचतारा कहलाते हैं क्योंकि ये ही इन तत्वों का प्रतिनिधित्व करते हैं। और दूसरा, ये ही ग्रह पंच महापुरुष योग बना, जिनकी कुंडली में पंच महापुरुष योग होता है, बहुत ही समृद्धिशाली होते हैं, बहुत ही धैर्यवान होते हैं, धनवान होते हैं, इस, उनको कोई कमी नहीं होती। तो यही ग्रह हैं जो पंच महापुरुष योग भी बनाते हैं और जो पांच तत्वों का प्रतिनिधित्व भी करते हैं। जैसे मंगल है, मंगल अग्नि का प्रतिनिधित्व करता है, मंगल बताता है अग्नि को। बुध, बुध बताता है पृथ्वी तत्व, गुरु, गुरु बताता है आकाश तत्व, शुक्र वो बताता है जल तत्व और शनि बताता है वायु तत्व। अब आप कहेंगे पांचों तत्व तो इसके अंदर आ गए, पांच ग्रह ले गए, लेकिन सूर्य और चंद्रमा का क्या रोल है? तो सूर्य और चंद्रमा भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सूर्य और चंद्रमा के पास आधिपत्य है, ये तो केवल प्रतिनिधित्व करते हैं इसका। एक होता है ना कि बस वो जैसे कहते हैं कि हर प्रकार की अग्नि, चाहे वो पेट की अग्नि हो, चाहे भूख की अग्नि हो, चाहे वो किसी रेस्टोरेंट की अग्नि हो, चाहे किसी फर्नेस की अग्नि हो, जितनी भी अग्नि है वो सारे का आधिपत्य सूर्य के पास। और जिस प्रकार का भी जल हो, चाहे वो आंसू हो, चाहे वो झील का जल हो, चाहे वो समंदर का जल हो, वो हर प्रकार का जल, उसका आधिपत्य चंद्रमा। तो सूर्य और चंद्रमा इनके पास आधिपत्य है अग्नि का और जल। बाकी जो ये पांच ग्रह हैं ये प्रतिनिधित्व करते हैं अग्नि, पृथ्वी, आकाश, जल और वायु। अब इसमें से यही ग्रह पांच पंच महापुरुष योग बनाते हैं। पंच महापुरुष राजयोग के बारे में आपने सुना होगा काफी कि पंच महापुरुष योग क्या होता है। पंच महापुरुष होता है कि ग्रह अपनी स्वराशि में हो, उच्च राशि में हो या मूल त्रिकोण राशि में केंद्र में ही बैठा हो। ग्रह अगर कुंडली के केंद्र में हो और अपनी उच्च राशि, स्वराशि या मूल त्रिकोण राशि में हो तो पंच महापुरुष योग बनता है। अगर मंगल ऐसा हो, मंगल अपनी स्वराशि में, उच्च राशि में या मूल त्रिकोण राशि में केंद्र में बैठा हो तो रुचक योग बनता है। अगर बुध बैठा हो, वो योग बनाए तो भद्र योग बनता है। गुरु बैठा हो, वो योग बनाए तो हंस योग बनता है। अगर शुक्र केंद्र में हो, अपनी राशि या उच्च राशि या मूल त्रिकोण राशि में हो तो मालव्य योग बनता है। और शनि अगर केंद्र में हो, अपनी राशि में, उच्च राशि में या मूल त्रिकोण राशि में, तो शश योग बनता है। तो पांच प्रकार के पंच महापुरुष योग होते हैं, जिनकी कुंडली में ये बनते हैं वो लोग बहुत ही समृद्धिशाली होते हैं, धनवान होते हैं, धैर्यवान होते हैं, प्रगतिशील होते हैं, उनका नाम होता है, यश होता है। अब ये जो पांच तत्वों के बारे में मैं बात कर रहा था, वो मैंने बीच में राजयोग आपको बता दिया, पंच महापुरुष योग, क्योंकि पांच तारों की बात चल रही थी, पांच ग्रहों की बात चल रही थी। मंगल अग्नि को प्रतिनिधित्व करता है, ये हम सब जानते हैं। अगर मंगल ग्रह कुंडली में आपके पीड़ित हो गया, मंगल ग्रह कुंडली में पीड़ित हो गया, तो अग्नि की गड़बड़ हो जाएगी। देखिए, जिस पूरा शरीर जो आपका पांच तत्वों से मिलकर बना है, हम लोग जानते हैं। अगर इन पांच तत्वों में कुछ भी असमानता हुई, अगर प्रॉपर रेशो में है ये सब चीजें तो तो ठीक है, शरीर बिल्कुल सही चल रहा है। किसी तत्व में कमी हुई तो प्रॉब्लम। तो इसी प्रकार अगर मंगल कमजोर हो गया, मंगल पीड़ित हो गया, तो अग्नि तत्व प्रभावित हुआ, और अगर अग्नि तत्व प्रभावित हुआ तो ऐसे व्यक्ति का पाचन सिस्टम भी प्रभावित हो जाएगा। कि पाचन के लिए अग्नि चाहिए होती है। शनि जो है वो वायु का कारक है, वायु तत्व को प्रतिनिधित्व करता है। अगर शनि कुंडली में कमजोर है, शनि कुंडली में पीड़ित है, तो ऐसे व्यक्ति को गैस्ट्रिक ट्रबल की प्रॉब्लम बहुत ज्यादा रहती है। तो जिनको ऐसी प्रॉब्लम हो, वायु की प्रॉब्लम हो, गैस की प्रॉब्लम हो, तो वो देखें कि कहीं उनका शनि तो कमजोर नहीं है, वो शनि को शांत करने के लिए कुछ उपाय अगर करेंगे तो उसके अंदर भी उनको आराम मिलेगा। तो बहुत जरूरी है ये चेक करना, देखना कि जो ग्रह जिस तत्व को प्रतिनिधित्व करते हैं वो ग्रह कमजोर तो नहीं, क्योंकि वो ग्रह अगर कमजोर होगा तो इंसान के अंदर उस चीज की कमी हो जाएगी। शुक्र ग्रह अगर कमजोर होगा तो इंसान के शरीर में जल की कमी, जल की कमी से होने वाले योग रोग उसे होने शुरू। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट। सूर्य और जल चंद्रमा का तो मैंने आपको बता दिया कि ये पांच तत्वों में नहीं आते, लेकिन ये सूर्य अग्नि का आधिपत्य है और चंद्रमा के पास जल का आधिपत्य। अब ग्रहों के कारक, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, ग्रहों के कारक यूं तो बहुत है, अगर उत्तर कालामृत किताब उठ, आप उठा के देखेंगे, एक एक ग्रह के पैंसठ पैंसठ छियासठ छियासठ कारक दे रखे हैं उसके, बहुत कारक। सूर्य मंदिर का कारक है, सूर्य जंगल का कारक है, सूर्य यश का कारक है, ईमानदारी का कारक है, अनुशासन का कारक है, इस तरह से कारक बहुत है। वो सूर्य चंद्रमा मंगल बुध गुरु शुक्र शनि, इनके कारक बहुत होते। तो वो के उस बारे में मैं ज्यादा ध्यान न देते हुए मैं आपको वो चीज बताऊंगा जो चीज मेन है, जिस चीज के वो कारक है और उन चीजों को हम देख नहीं सकते। सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज, जिन चीजों के वो कारक हैं और उन चीज को हम देख नहीं सकते। अब जैसे सूर्य यश का कारक है, तो यश कहाँ देख पाते हैं? यश तो आप महसूस करते हैं कि भाई इसका नाम है चारों तरफ, ये कोई यश नाम की कोई चीज तो दिखाई नहीं पड़ती ना इंसान के सामने। अगर इंसान कोई आपके सामने आया तो आपको ये दिखाई पड़ गया कि ये बहुत यशवान है, वो तो बाकी लोगों से सुनोगे तब महसूस करोगे उस चीज। तो इसी प्रकार ग्रहों के जो कुछ इंपॉर्टेंट कारक है, वही कारकों के बारे में मैं आपको बताऊंगा जिनको कि हम देख नहीं पाते और जिनके अंदर सारा सार छिपा हुआ है। बेसिकली astrology, सूर्य आत्मा का कारक, आत्मा अजर है, अमर है, हम सब जानते हैं। आत्मा क्या कोई देख सकता है? नहीं, कोई नहीं देख सकता आत्मा को। तो ये आत्मा का कारक हुआ। अगर आप सूर्य आपका मजबूत है तो आपकी आत्मविश्वास आपका अच्छा होगा, सूर्य कमजोर है तो आपका आत्मविश्वास थोड़ा कम होगा। साहस, सूर्य साहस का कारक है। साहस को क्या आप देख पाते हैं? साहस को जब भी आप महसूस करेंगे जब ऐसी कोई बात होगी।
अदरवाइज तो कोई सामने खड़ा हो तो आप साहस को नहीं महसूस कर सकते कि ये व्यक्ति साहसी है या नहीं है, इसके आगे साहस नाम की कोई चीज बनी हुई है या नहीं बनी हुई है, ऐसा कुछ नहीं होता। तो सूर्य मेन चीज का कारक है। चंद्रमा मन का कारक, मन को आप नहीं देख पाते। उत्साह का कारक, एक्साइटमेंट को आप नहीं देख पाते। एक्साइटमेंट को आप महसूस करते हैं कि हाँ आज ये, ये जो जातक है या ये जो व्यक्ति है ये बहुत उत्साहित है, लेकिन उत्साह नाम से कोई चीज ऐसी नहीं है जो दिखाई पड़े। मंगल पराक्रम का कारक, बल, बल को भी आप नहीं देख सकते, महसूस कर सकते हैं। मंगल दुस्साहस का कारक, देखिए यहाँ पे थोड़ा सा फर्क आता है। सूर्य साहस का कारक है, मंगल दुस्साहस का, दुस्साहस कर रहा, सुसाइड कर, ये सब दुस्साहस के काम आसानी से नहीं होते जिनका जो दुस्साहस करता है। तो ये मंगल जो है दुस्साहस का कारक है, जिसको भी नहीं देख पाते। बुद्ध, बुद्धि का कारक, बुद्धि को भी हम नहीं देख पाते जब तक कि हम उससे बातें नहीं करेंगे, महसूस कर सकते हैं कि हाँ फला व्यक्ति बुद्धिमान। वाणी का कारक, गुरु ज्ञान का कारक है, क्या ज्ञान को हम देख सकते हैं? नहीं देख सकते। संतोष का कारक, संतोष को भी हम नहीं देख सकते। एक व्यक्ति हमारे सामने आया तो हम उसको देखते ही ये नहीं कह सकते कि भाई ये बहुत संतोषी है, क्योंकि ऐसी कोई चीज तो दिखाई नहीं पड़ रही। वो तो उससे बात करने के बाद ही मालूम चलेगा कि हाँ ये व्यक्ति बहुत संतोषी। शुक्र कामनाओं का कारक, ऐश्वर्य का कारक, कामनाएं, कामनाओं भी को भी हम नहीं देख पाते। व्यक्ति की कामनाएं हैं, शुक्र अगर कमजोर होगा तो उसकी कामनाएं जो करेगा, वो इच्छा जो करेगा वो पूरी नहीं होंगी, और शुक्र अगर मजबूत होगा जो कामनाएं वो करेगा वो इच्छा पूरी होंगी। तो फर्क पड़ता है शुक्र का, क्योंकि कामनाओं का कारक। ऐश्वर्य का कारक, ऐश्वर्य यहाँ पे इससे आप ये मत सोचिए कि ऐश्वर्य से मतलब ये हुआ कि बहुत विपुल धन या धन का कारक है या क्या चीज है। आल्दो शुक्र विपुल धन का कारक है, इसमें कोई दिक्कत नहीं। गुरु धन का कारक है और शुक्र विपुल धन का कारक। जब भी कुंडली में ये देखना हो आपको कि आपके पास विपुल धन होगा या नहीं होगा, तो शुक्र को देखना बहुत जरूरी है। अक्सर हम गलती करते हैं कि हम गुरु को देख के छोड़ देते हैं, शुक्र को देखना भी उतना ही आवश्यक है अगर हम देखना चाहते हैं कि बहुत धन होगा इसके पास। शनि दुख का कारक है, दुख को हम नहीं देख सकते, महसूस कर सकते। घृणा का कारक, कोई हमसे घृणा करता है ये हम देख नहीं सकते, महसूस करेंगे, उसकी बातों से महसूस करें। तो ये जो कारक मैंने आपको बताए, ये कारक वो हैं जिनको हम देख नहीं, जिनको हम सिर्फ महसूस कर पाते। सूर्य मंदिर का कारक है, मंदिर को हम देख पाते हैं। जंगल का कारक है, जंगल को हम देख पाते हैं। तो बहुत ही जरूरी है ये ध्यान रखना कि ऐसे कौन से कारक है, अब वो इंपॉर्टेंट होते हैं। और जैसे सूर्य अनुशासन का कारक भी है, अनुशासन को भी हम नहीं देख पाते, उसको भी महसूस करेंगे। कोई जातक हमारे पास आएगा तो एकदम हम नहीं कह सकते कि भाई ये बहुत ही अनुशासित बच्चा है, जब तक कि उसको हम उसका व्यवहार हम ना देख लें या उसके बारे में कुछ लोगों से सुन ना लें। तो कहने का मतलब ये है कि कारक बहुत सारे हैं, लेकिन कुछ कारक ऐसे हैं जो इंपॉर्टेंट है ग्रहों के, और जिनको आपको ध्यान रखना है और जिनको आप देख नहीं पाते, जिनको आप सिर्फ महसूस कर सकते। तो ये थे ग्रहों के तत्व और ग्रहों के कारक जो मैंने आपको बताए, इंपॉर्टेंट, इनको याद रखना आवश्यक है। इसके अलावा हम लोग एडवांस astrology का कोर्स स्टार्ट करने जा रहे हैं जुलाई से। जो लोग भी इंटरेस्टेड है वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद। जय श्री।